क्यों Youtubers Sach Nahi Bolpathe? एक एवरेज चैनल पे अगर व्यूज़ और वॉच टाइम आता है तो उसमें पैसे भी कमाया जाता है। अभी ये रैंकिंग देखो मेरे चैनल का, तो ये तो बहुत पीछे है, बल्कि अभी सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं, वॉच टाइम नहीं, वॉच टाइम के लिए और स्ट्रगल करना पड़ेगा। न्यू रूल्स आए हुए हैं तो न्यू रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। तो सब्सक्राइबर्स को thank you तो कहना चाहूँगा, लेकिन वॉच टाइम कंप्लीट नहीं हो रहा है। अभी देखो कि यहाँ पे एस्टिमेटेड इतना अर्निंग्स होना चाहिए, लेकिन इतना हो नहीं रहा है, क्योंकि यहाँ पे व्यूज़ और वॉच टाइम बहुत कम है। हाँ, मेहनत तो जारी है, लेकिन आप सबका प्यार और सपोर्ट मिलेगा तो ही मैं आगे बढ़ पाऊँगा ना। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करो, जितना हो सके उतना शेयर करो और सब्सक्राइब भी करवाओ, ताकि मुझे ये आपको जानकारी देना पड़ेगी कि यहाँ से कैसे आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि देखो, मैं भी एक नया यूट्यूबर हूँ। देखो, 12 अगस्त को मैंने जो चालू किया था वापस से वीडियोस बनाने के लिए, तो मैंने अभी स्टॉप नहीं किया। मैं शॉर्ट वीडियोस बनाता हूँ, जो भी आता है नया ट्रेंडिंग वीडियोस पे सब पे मैं वीडियोस बनाता हूँ। तो क्या हो जाता है कि यहाँ पे चैलेंज बढ़ जाता है, तो नए नए चैलेंज आते हैं, तो नए वीडियोस बनाने पड़ते हैं, रुकना नहीं होता है। तो लॉन्ग वीडियोस बनाने के लिए भी सोचना पड़ता है, स्क्रिप्ट लिखनी पड़ती है, तो ये सारी चीज़ें मुझे करनी पड़ती है। तो बस इसको वक्त नहीं मिलता, क्योंकि काम के अलावा मुझे यूट्यूब पे ट्रैवल करना या चैनल पे वीडियोस बना के डालना, तो उसके लिए ट्रैवल करना भी पड़ेगा। तो ट्रैवल करने के लिए अभी इस वक्त फंडिंग्स कम है, तो जैसे अभी फंडिंग्स आते जाएंगे या जॉब से मुझे जो भी सैलरी आएगा उससे सेविंग होगा, उससे ट्रैवल वीडियोस बनाता रहूँगा। लेकिन हाँ, जितना भी वीडियो है, अगर आप ये वीडियो को देख रहे हो तो शेयर करो, ताकि एटलीस्ट मैं वॉच टाइम कंप्लीट कर सकूँ। तो होपफुली जब वॉच टाइम कंप्लीट होगा, एलिजिबल होऊंगा, तो ट्रैवल करने के लिए तो अर्निंग्स मिलेगी यूट्यूब की तरफ से, है ना। तो ये सारे देखो, ये सब चीज़ें दिखाती हैं। Thank you for watching.